आज हम पॉलिटिकल साइंस पार्ट बी के तीसरे कोश्चन को सौल करेंगे इससे पूरू हमने पिशली कप्षाओं में दो प्रश्चन को सौल किया है आज तीसरा प्रश्चना पॉलिटिकल साइंस जो कोश्चे में 2019 से उसमें तीसरा प्रश्णा पार्ट वी में आया था राजमिती विज्ञान के शिक्षक की जिम्मेदारिया एवं पेशेवर आचार का उलेग किजिए हमने जो एकाई तीन है उसके अंदर पॉलिटिकल साइंस टीचर के बारे में पढ़ा था उसके गुण के बारे में पढ़ा था उसके उत्तरदाइत्व क्या होते हैं उसकी वेबसाइक आचार सहीता क्या इसके बारे में हमने विश्टत रूप से अध्यान करा था उसी में से यह तीसरा question आया है कि राजीती विक्यान जो शिक्षक है उसकी क्या जिम्मेदारिय होती है उत्तरदाइत वो क्या है और जो website जो आचार सहीता है अब देखना यहाँ पर जो language है उस language को थोड़ा सा इस question में change कर गया गया है बुक के अंदर जो language है वहां पर जिम्मेदारिया ना होकर उत्तरदाइत वह है तो इसका यहाँ परहा बाची जिम्मेदारिया दे दिया और पेशेवर आचार तो पेशेवर बुक के अंदर website दे रखा है तो यहाँ पेशेवर इस तरह से थोड़ी सी यह language change कर गये लेकिन questions का answer वही है यालिकि आपको बताना है कि जो political science का teacher उसकी क्या जिम्मेदारिया है और website आचार सहीता क्या है सबसे पहले इसकी जिम्मेदारिया और जो उत्तरदाइत वह उसके बारे में जानते है political science teacher की जिम्मेदारी सबसे पहले है छात्रों की प्रकरती युग्यता आवशक्ताओं रुचियों विकास तथा सीमाओं का ज्यान रखे एक teacher की यह अच्छी मतलब habit होनी चाहिए उसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वह जो बालगों का नीचल से और उसकी जो युग्यता ह उनकी क्या रुचिया उनको क्या विकास किस तरसी किया जाना है उनकी क्या पमिया है इन सब का शिक्षक को ज्यान होना चाहिए ताकि समय समय पर इन पहलू को जानकर बच्चों कैसा शिक्षन कराना है उनको आगे की तरफ किस तरसी प्रोग्रेस कराना है इन सब बत का ज्य और यह तभी संबभ हो सकता है जब शिक्षक को बाल बनविज्यान का ध्यान हो अगर बालकों के मानसिक इस्तर का ध्यान हो तो शिक्षक इन बातों का ध्यान 30 a अगला है छात्रो को नविन्तंग घड़नाओं की जानकारी जहां परिस्तितिके ईनसार जानकारिया और जो तथे हैं उनकी जानकारिय है जो समय और पहलोके लिचाब से जो बदलावरां बदलावों और अउकत कराना जरूरी रहता है अगला है पाठ्ठिक्रम निर्मान करता है एक आतर शिक्षक की विसेस्ता है कि वो पाठ्ठिक्रम निर्मान करता होता है उसमें ये गुण होना चाहिए कि वो पाठ्ठिक्रम को किस नजरिय से देखता है उसमें क्या बदलाव करना चाहता है किस तरह से अपने नजरिय से उस जिम्मेदारी होनी चाहिए कि जो वर्ग है, समाच है, समुदाय तत्वों की बीच कड़ी का काम करें, समाच को विद्याली से जोड़े, विद्याली को समुदाय से जोड़े, इस तरह से कड़ी का काम करना चाहिए, समाच की पूरूतिया होती है, कूप रथा होती है, उनको दूर करने का पयास करें, एक नभीन सोच का संचार करें और इस तरह से एक आदर समाज का निर्मान करें, तो हम कहा सकते हैं कि ये रागी दिविग्या शिक्षक की जिम्मेदारी है, इन जिम्मेदारीयों को एक शिक्षक को भली बाती समझना चाहिए, अब व्यवसाइक आच किस तरह से पून करना है, अपना शिक्षुच और कीस तरह से करना है, ये और एक शिक्षक को होना चाहिए उस प्रशिक्षम गेनकर करना है, जिए त्रेनिंग के माद्यम से अपने अंदर निपू journalists आ लाई जाती है, अपने अंदर бок्यता लाई जाती है, यो और किश जाहिए पहलों का एक शिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष अगला है व्यावसाय के प्रती निष्टा एक शिक्षक की हमेस्त अपने व्यवसाय के प्रती निष्था होनी चाहिए। वो शिक्षण नहीं कराना चाहिए अगला है प्रयोगात्मक द्रश्टी कौन राजी दिरिग्यान शिक्षण की एक खुबी है उसमें प्रयोगात्मक द्रश्टी कौन होना चाहिए प्रयोगात्मक यानि कि जो भी परंपरा कर द्रश्टी कौन है उससे हट कर प्रयोगात्मक यानि नवीनता कैसे लाना, कौन सी शीक्षण वीडियो का सामीर करना इस तरह से नवीन सोच वाला शीक्षप होना चाहिए अगला है पर्त्य सहयगामी क्रियाओं में रूची राज़निती विग्यान शिक्षप या एक शिक्षप होने के ना तो जो पात्टी सहेगा में जो क्रियाओ को कल्चर्स activity उसमें भी रूची होने चाहिए इसे को सामिल किया जाना चाहिए ताकि बालग शिक्षण के इसास सत इन क्रियाओ में भी एक्टीव और सहेज रूप से अपने आपको शामिल कर सके अगला तो छिक्षा के उदेशियों को बती चालो可能 एक शिक्ष़क्यी सबसे बड़ी चालोत है कि जो जो भशा की सुदेशिया ओस्देश्याय को रिखास होता है या जीवन की प्रति yap Авड जो बेच्षियों चुक्तो मुधरी हमसार ज्यागरू कुले ना चाहले बाल्गों का किस तिष उत्थांग करना है किस तिष से उनके प्लति का मार प्रशोश्ष्ट करना है यह सार ताँब्धिया शिक्षक होना च Mississippi वह तक हो सकता है प्रियोकात में दर्ष्टी कोण हो, पठे सैगाने क्रियाव में रिची हो, शिक्षा के उद्यसिन प्रती जानुता हो तो आज की कफशा में हमने जो पार्ड दी के तीसरे कोश्चन को सॉल करा जिसकी वर्ड लिमीट है 250 सब्द, इन पॉइंटों को लिखते हुए हमें हमारे प्रश्ण के उत्तर को 250 सब्दों में सामिल करना है आपका ग्रेक आर रहे हैं, राजनीदी विज्ञान के शिक्षक की जिम्मेदारिया एवं पेशेवर आचार का उलेक किजिए